हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम हरिहर गुप्ता है। मैं इस बार UP Judicial Service में मैंने परीक्षा उत्तीर्ण की है और मैं भगवान की कृपा से दूसरी रैंक लाने में कामयाब हुआ हूँ। ये सब ऊपर वाले के आशीर्वाद से ही संभव था। मैंने अपनी पढ़ाई के लिए कोचिंग राहुल आई से ली थी और इसके अलावा ख़ुद की भी सेल्फ स्टडी करी थी करीब दो साल तक, जिससे मैं इस परीक्षा में उत्तीर्ण हो पाया हूँ। इससे पहले भी मैंने एक अटेम्प्ट दिया था यूपी का, फर्स्ट अटेम्प्ट हो मेरा, उसमें मैं तीन नंबर से रह गया था। लेकिन तब मेरे को बड़ा बहुत ऐसा लगा सब कुछ दुनिया ख़त्म हो गई और मैं कहाँ रह गया। बिल्कुल it was heart heart breaking for me. लेकिन फिर मैंने अपने आप को किसी तरह स्ट्रेंथ गैदर करके दोबारा इस अटेम्प्ट को कोशिश करी। मेरे फादर ने मुझे एक कविता ला के दी थी, असफलता एक चुनौती है, उसे स्वीकार करें। इस तरह की आप जानते हैं ये कविता बड़ी बहुत फेमस कविता है। इसको ज़रूर मैंने ध्यान रखते हुए आगे काम किया और मैं इस पे अटेम्प्ट करने में अपना सक्सेसफुल होने में। आज मैं आपको अपनी strategy इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से बताऊंगा कि मैंने ये सेकंड अटेम्प्ट में कैसे इस सफलता को पाने का प्रयास किया और मैं इसमें किस तरह से पहुंचा। इसकी जो सेकंड मेरा अटेम्प्ट था, इसकी तैयारी की नींव तो मैंने उसी दिन रख दी थी जिस दिन मेरा पहले अटेम्प्ट में तीन नंबर से रह गया था, क्योंकि वो बहुत ही एक काफ़ी हार्ट बहुत ही मेरे लिए बड़ी पेनफुल पीरियड था जब मेरा नहीं हो पाया। मतलब हर तरह से मुझे जो है लो फील हो रहा था हर तरफ से, from every corner of the society. लेकिन किसी तरह मैंने अपने आप को संभाला और उसको मैंने दोबारा प्रयास करने की कोशिश की। इसमें मेरे फादर ने एक मुझे कविता ला के दी थी जो बहुत फेमस कविता है कि असफलता एक चुनौती है, उसे स्वीकार करें और क्या कमी रह गई देखे और सुधार करें। खैर ये बहुत ही अच्छी थी और इसको मैंने हमेशा गाइडलाइन बना के अपने डेस्क पे लगाए रखा और इसी सफल इसी को बार बार पढ़ के इसी को मैंने जो है आगे अपने प्रयास करता रहा। आज मैं आपको बताऊंगा UP Judicial Service के की strategy के बारे में कि कैसे आप इसको, जैसे मैंने तो सेकंड में किया है, आप इसे चाहें तो पहले में भी कर सकते हैं और दूसरे में अगर भगवान साथ ना दे तो दूसरे में तो आप कर ही सकते हैं। UP Judicial Service का exam Uttar Pradesh public service commission लेता है और इसमें तीन चरण होते हैं। पहला प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम जिसमें जिसे हम पीटी भी कहते हैं, और दूसरा मेंस जो बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है, और तीसरा आपका पर्सनालिटी टेस्ट इंटरव्यू।
प्रीलिम्स UP Judicial service को और स्टेट की judicial services से थोड़ा सा अलग माना जाता है, क्योंकि इसकी तैयारी में लॉ तो है ही है। जैसे आप और देखेंगे और स्टेट्स की तैयारी में एक फोकस है लॉ, क्योंकि आप लॉ के ही एग्ज़ाम दे रहे हैं और जज का एग्ज़ाम दे रहे हैं। लेकिन यूपी में साथ साथ लॉ के आपको जनरल नॉलेज और जनरल अफेयर्स, करेंट अफेयर्स, इसका एक बहुत बड़ा पोर्शन होता है even in the preliminary test. UP में प्रीलिम्स भी दो पेपर्स का होता है। पहली जो शिफ्ट होती है उसमें जनरल नॉलेज का पेपर लिया जाता है और जो दूसरी शिफ्ट होती है उसमें लॉ का पेपर होता है। तो दोनों में आपको बहुत अच्छा स्कोर करना है और दोनों में बड़ा संभल के चलना है, क्योंकि अगर आपने एक सपोज़ कीजिए आपने लॉ में तो अच्छा स्कोर कर लिया लेकिन आपके जीके में नंबर कम है तो आप you will miss the PT, और अगर आपने पीटी ही मिस कर दिया तो आगे बढ़ने का कोई रास्ता ही नहीं है। और इस बार तो UP Judicial service में पब्लिक सर्विस कमीशन ने पहली बार नेगेटिव मार्किंग इंट्रोड्यूस कर दी थी, तो इसलिए से ये कंपटीशन और थोड़ा टफ हो गया, जिसमें कि आप जो है बिल्कुल भी रिस्क नहीं ले सकते थे कि मैंने अगर पाँच या दस सवाल भी गलत अटेम्प्ट कर दिए या जिसको मैंने ओवर कॉन्फिडेंस में अटेम्प्ट कर दिया तो वो आपको काफ़ी भारी पड़ सकती थी वो चूक। इसके लिए आपको बड़ा संभल के रहना था। इसके लिए मैंने अलग तरह से strategy तैयार की कि मैं जो भी अटेम्प्ट करूँगा वो हंड्रेड परसेंट सही होगा, ये मैं मान के करूँगा अटेम्प्ट। और अदरवाइज़ अगर जिसमें मेरे को डाउट है वो मैं बिल्कुल अटेम्प्ट ही नहीं करूँगा, क्योंकि हंड्रेड परसेंट आपके माइंड में ये होना चाहिए कि मैं जो ये सवाल अटेम्प्ट कर रहा हूँ ये बिल्कुल राइट आंसर है। अदरवाइज़ नेगेटिव मार्किंग के पेपर्स में आपको प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि ये और स्टेट से डिफरेंट है जहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं है, क्योंकि वहाँ तो आप एक थोड़ा रिस्क भी ले लेते हैं, चलो मैं ये चार नंबर और भी लगा देता हूँ, क्या पता कुछ ना कुछ हो जाए। लेकिन इसमें आप बिल्कुल रिस्क नहीं ले सकते नेगेटिव मार्किंग में। नेगेटिव मार्किंग में आपको बिल्कुल सटीक होना चाहिए कि मेरा ये आंसर बिल्कुल सही है। इसी तरह से और अगर आप प्रीलिम्स में, यूपी प्रीलिम्स में के लिए जाना चाहते हैं तो आपको घटना चक्र, परीक्षा मंथन, राहुल आईएएस की करंट अफेयर्स की मैगजीन, इन तीनों को आपको बिल्कुल बाय हार्ट याद करना है। ये तो आपके हैं जो मार्केट में रिसोर्स अवेलेबल हैं वो। दूसरा होता है आपका खुद का माइंड, क्योंकि आप देखेंगे आपके सामने रोज़ खबरें आती हैं लेकिन आप उन पर गौर नहीं करते हैं और वही सवाल बन जाता है। जैसे कि आप देखेंगे न्यूज़ आप देख रहे हैं लेकिन आप न्यूज़ कैजुअल वे में देख रहे हैं, जिसमें आपको पता है कि ये मैं बड़ा, अगर आप एक कैजुअल एटीट्यूड से देख रहे हैं तो शायद आप उसमें से वो सवाल ना निकाल पाएँ कभी। लेकिन अगर आप उसे एक फोकस्ड अप्रोच से देख रहे हैं और आपके माइंड में वही चल रहा है कि मेरा शायद ये क्वेश्चन बन सकता है, तो वो बन सकता है। जैसे यूपी में प्रीलिम्स में इस बार एक सवाल आया था कि योगी आदित्यनाथ जी ने जो अयोध्या में, अयोध्या को लेके कुछ वो न्यूज़ पे चैनल चल रहा था, तो मैंने वहीं से वो कैच किया था कि अयोध्या में जो फॉरेन डेलीगेट्स आए थे उनको योगी आदित्यनाथ जी ने, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ने रिसीव किया था।
यही सवाल यूपी प्रीलिम्स में आ गया था कि उन्होंने कहाँ पे किया था और कौन वो डेलीगेट आए थे, इस तरह से एक सवाल आया था। तो ये मैंने कहीं इसको कहीं परीक्षा मंथन या किसी मैगजीन में नहीं पढ़ा, बस एक फोकस्ड अप्रोच जो दिमाग में थी उसी से जब मैं न्यूज़ देख रहा था तो वहाँ से ग्रेस्प कर लिया। इसी तरह से आपको ये तो है जनरल नॉलेज के क्वेश्चन पेपर की तैयारी। दूसरा है आपका लॉ पार्ट। लॉ पार्ट के लिए आपको बेयर एक्ट्स बाय हार्ट याद होने चाहिए। पहले अक्षर में से लेके लास्ट पे अक्षर तक बेयर एक्ट में क्या लिखा है ये आपको पूरी तरह से बाय टिप्स पे होना चाहिए। दूसरा पेपर प्रीलिम्स में ही लॉ का है और लॉ के लिए आपको की है बेयर एक्ट्स प्रीलिम्स क्वालिफाई करने के लिए, मेंस की नहीं कह रहा हूँ, प्रीलिम्स के लिए बेयर एक्ट्स। हर सेक्शन बेयर एक्ट का, जितने भी बेयर एक्ट उसमें पूछे जा रहे हैं, जितने भी लॉ आ रहे हैं, विदाउट एनी डाउट कि ये सेक्शन इंपॉर्टेंट है या नहीं, उसका कोई वो नहीं है, आपको सारा याद होना चाहिए। एक से लेके सौ अगर उसमें सेक्शन है तो सौ के सौ, ये आपको हर जगह मदद करेगा। लॉ के आप अगर स्टूडेंट हैं और आप जुडिशरी में कैरियर बनाना चाहते हैं तो ये आपके लिए वैसे भी मददगार है और बिना इसके आप कोई भी जुडिशियल सर्विस कभी भी क्रैक नहीं कर पाएंगे, ये तो बिल्कुल सत्य है। इसलिए बेयर एक्ट्स पे कमांड एक आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस भी पैदा करेगा कि I know the law, और उसमें जितने सेक्शन है विदाउट, मैंने जैसे पहले भी कहा कि कोई उसमें ये डाउट नहीं होना चाहिए कि ये सेक्शन इंपॉर्टेंट नहीं है या ये सेक्शन इंपॉर्टेंट है, आपको सारे करने हैं, चाहे वो पूछे गए नहीं पूछे गए, या आप आगे आए पूछे नहीं गए तो ज़रूर कभी आ सकते हैं, और ज़रूर ऐसा होता नहीं है, पूछे ही जाते हैं अमूमन तौर पे। और यूपी के लिए थोड़ा स्पेशली अलग है क्योंकि इसमें आपको थोड़ा जुरिस्प्रूडेंस का एंगल, इंटरनेशनल लॉ का एंगल, ये भी आपको साथ में देखना पड़ेगा। इसके बिना, इन दोनों पे आ, के बिना भी प्रीलिम्स में आपको दिक्कत आ जाएगी, आपको बहुत कमांड होना चाहिए। जुरिस्प्रूडेंस के लिए आप आ, अपना कोई भी मार्केट से कोई भी एक आ, अच्छी किताब रेफ़र कर सकते हैं, या आप अपने खुद के नोट्स बना सकते हैं, जिसमें आप अगर एक बार जुरिस्प्रूडेंस कमांड कर लेंगे तो वो आपको हमेशा काम ही आएगी, क्योंकि it's the basic foundation of the law, उसके वो बहुत अच्छी है चीज़ है। दूसरा इंटरनेशनल लॉ, ये यूपी में थोड़ा यूनिक है, यूपी और उत्तराखंड के एग्जाम में पूछा जाता है सिर्फ इंटरनेशनल लॉ। इसमें आपको यूएन चार्टर बहुत अच्छे से पढ़ना होगा, इसे बहुत अच्छे से याद करना होगा, वही बेयर एक्ट वाली अप्रोच यहाँ भी लेनी होगी। और तीसरी की है प्रीलिम्स क्वालिफाई करने के लिए पास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स। पिछले दस साल के क्वेश्चन पेपर आपको पूरी तरह से उन्हें सॉल्व करना है, उनमें से नोट्स बनाने हैं इनफैक्ट कि भाई ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इतनी बार आ चुका है, या आपको ये क्वेश्चन में ये आंसर होता है इस क्वेश्चन का, तो आपको वो ज़रूर याद होना चाहिए कि भाई इसका ये आंसर है, या इसमें अगर कुछ किसी तरह किसी तरह की वो है कि डाउट है कि किसी पेपर में ए आंसर था, किसी में बी आंसर था, तो आपको ये खुद के सेल्फ एनालिसिस से क्लियर करना होगा कि इसका सही आंसर पब्लिक सर्विस कमीशन ने क्या माना था, वही आंसर आपको लगाना होगा, क्योंकि ये आपके लिए बड़ा मददगार होगा।
ये तीन चीज़ें तो हैं आपके प्रीलिम्स क्वालिफाई करने के लिए, बेयर एक्ट, साथ साथ आपके जो दो सब्जेक्ट यूपी में मैंने बताए स्पेशल, और इसके साथ साथ पास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स। ये this is a key to qualify prelims. और नेगेटिव मार्किंग में क्योंकि ये थोड़ा आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी और बढ़ जाती है कि आप फेल होने का बिल्कुल भी चांस नहीं ले सकते, एक भी सवाल में आप कैजुअल अप्रोच नहीं रख सकते। You have to click every question with a remarkable punctuality, मतलब रिमार्केबल प्रिसीजन। दूसरा और सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेज है एग्ज़ाम का मेंस। मेंस एक तरह से जान है पेपर की, क्योंकि जितना भी आपने आज तक लॉ पढ़ा है या जितना भी आप उस एग्ज़ाम में सफल होने के लिए कोशिश कर रहे हैं, उस सब का एफर्ट आपको मेंस में दिखाना है कि मैं कैसे दूसरे से बेहतर हूँ, मेरा आंसर किस तरह से दूसरे से बेहतर है। क्योंकि फ्रेंड्स सभी लोग तैयारी कर रहे हैं, काफ़ी लोग तैयारी करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं इस एग्ज़ाम के लिए, लेकिन आपको उन्हीं मेहनती बच्चों में से कुछ अलग करना है कि कैसे मेरा आंसर अलग कैसे हो। उसके लिए आपको अपने अंदर से एक इनोवेटिव आइडिया लाना है कि हर आंसर जो मैं लिखूंगा उसकी क्या बॉडी होगी, उसके पहले मैं क्या लिखूंगा, इंट्रोडक्शन कैसे दूंगा उस आंसर का, उस क्वेश्चन का, और उसकी मेन बॉडी में क्या लिखूंगा, कंक्लूडिंग रिमार्क क्या लिखूंगा। और फ्रेंड्स ये बात ज़रूर ध्यान रखिएगा, जैसे ये बात हम बड़े आसानी से कह लेते हैं कि ऐसा बनाऊंगा, लेकिन मेंस जब आप असल में लिखेंगे तो टाइम आप पे बहुत कम होगा। ये सब चीज़ें आपको बहुत ही लिमिटेड टाइम में वहाँ पे लिखनी होंगी और वहाँ पे आपका दिमाग उस तरह से काम करना चाहिए कि आप जो है जो लिख रहे हैं या जो आप वो उसी लाइन ऑफ एक्शन पे है जो आपने सोचा था इसका आंसर। मेंस यूपी में तीन दिन चलता है, <clears throat> काफ़ी लंबा मेंस होता है, इसमें पांच पेपर होते हैं टोटल, और इसमें भी पहला जो बहुत इंपॉर्टेंट पेपर है वो है जनरल नॉलेज, जिसे पहले यूपी में प्रेजेंट डे का पेपर भी कहा जाता था, इसे अब जनरल नॉलेज का पेपर कहा जाता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट पेपर है। ये 200 नंबर का, सारे पेपर्स दो दो सौ नंबर के होते हैं, लेकिन ये एक, एक अलग पेपर है जो आपको बाकी स्टेट्स में देखने को नहीं मिलेगा, और ये कहीं ना कहीं ये आपका सिलेक्शन भी डिसाइड करता है। क्योंकि अगर आप बाकी लॉ में बहुत अच्छे हैं और लेकिन आपके करंट जनरल नॉलेज के पेपर में कम नंबर हैं, या आप उसमें वो प्रिसीजन नहीं ला पाए, या आपने वो जनरल नॉलेज नहीं तैयार करी जो पिछले साल से एक साल से इंडिया में हो रहा है या देश विदेश में हो रहा है, तो आप इसमें कहीं ना कहीं लैक कर जाएंगे थोड़ा। और ये बहुत ज़रूरी है कि आप इस जनरल नॉलेज के पेपर को बहुत सीरियसली लें। इसके लिए आपको पिछले एक साल के, जैसे पेपर होने वाला है आपका नवंबर में, तो आप लास्ट ईयर नवंबर से लेके इस नवंबर तक के आपको सारा इंडिया में जो भी हुआ है भारत देश के अंदर, जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं, उसका आपको पता होना चाहिए कि क्या हुआ है। जैसे सरकार, भारत सरकार नीतियाँ बनाती है आयुष्मान भारत, भारत सरकार और कोई स्कीम चलाई है, बड़ी जो इम्पोर्टेंट स्कीम है, या ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की विजिट्स हैं, जैसे जापान होके आए हैं प्राइम मिनिस्टर, तो ये आपको ध्यान रखनी है कि वहाँ पे अगर जापान में गए थे तो क्या करके आए थे। या फिर उस, और दूसरी आपको सब्सटेंटिव जीके भी तैयार करनी है, जो ल्यूसेंट की जीके है बहुत अच्छी है, उसके लिए आप सब्सटेंटिव पोर्शन के लिए उससे कर सकते हैं। और मेंस के जनरल नॉलेज पेपर के लिए अगेन आपको परीक्षा मंथन, घटना चक्र और राहुल साइस की करेंट अफेयर्स की मैगजीन अगर आप इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो वो तीनों आपको, और साथ साथ चौथा आपका खुद का दिमाग, इनोवेटिव दिमाग, ये तीनों तो आपको मार्केट से मिलेंगे, लेकिन चौथा आपका खुद का दिमाग क्या काम करता है, आप हर टॉपिक को किस नज़र से देखते हैं कि आज प्राइम मिनिस्टर की वैसे अखबार में छपा है, विजिट है, लेकिन उस विजिट का क्या मतलब है और मेरे लिए वो किस काम में आ सकती है, ये बड़ा ज़रूरी है। इसके लिए अगर आप थोड़ा सा भी थोड़ा सा भी अगर आप फोकस्ड अप्रोच रखेंगे शुरुआत से तो आप कोई दिक्कत नहीं होगी इस पेपर में, आपको बहुत आसान भी है एक तरह से इसमें, और आपका बहुत माइंड चेक हो रहा है कि आप कितने सजग हैं समाज के प्रति, क्योंकि ये इसमें चेक किया जा रहा है, या आप इंडिया की नॉलेज से कितने वाकिफ़ हैं। सेकंड पेपर आपका होता है लैंग्वेज का। लैंग्वेज तो एक आर्ट है, आप सब जानते हैं, और लॉ के स्टूडेंट्स या आप जितने भी ऑनरेबल एपेक्स कोर्ट के जजमेंट्स पढ़ेंगे, ऑनरेबल हाई कोर्ट्स के जजमेंट पढ़ेंगे, कुछ ना कुछ लैंग्वेज में वो ऐसा कमाल होता है उनकी कि आप उसे पढ़ के एकदम स्तब्ध रह जाते हैं कि क्या लैंग्वेज है। तो इसी को चेक करने के लिए सेकंड पेपर है लैंग्वेज, और बहुत स्कोरिंग है और बहुत अच्छा पेपर है। इसमें अगर आप जनरली बच्चे, हम लोग, मैं सब लोग ये गलती कर देते हैं कि हम लॉ पे बहुत फोकस है, जीके भी पढ़ ली, लेकिन जो एक बड़ा इंपॉर्टेंट और छोटा और बड़ा स्कोरिंग पेपर था लैंग्वेज, उसे हम कहीं ना कहीं इग्नोर कर देते हैं, और ये हमारे लिए बहुत फेटल होता है एट द एंड, क्योंकि आप देखेंगे कि नंबर उसके भी उतने हैं, 200 नंबर का पेपर है, और अगर आप इसमें अच्छा करेंगे तो आप 200 में से I am sure 150 नंबर तो आराम से ला सकते हैं, अगर आप में थोड़ी भी आपने लैंग्वेज को प्रिपेयर रहे हैं और उसके लिए अवेयर रहे हैं। इसमें आपको एस्से का एक क्वेश्चन होगा 60 मार्क्स का, दूसरा एक प्रेसी राइटिंग होगी 60 मार्क्स की। तो देखिए कितना, कहाँ आप अगर एक 8 नंबर का सवाल अटेम्प्ट करेंगे उसके लिए आप कितना घंटे पढ़ेंगे तब आप वो पेपर तैयार, एक सवाल तैयार कर पाएंगे। और यहाँ आप अगर उस टॉपिक पे अवेयर हैं और उस टॉपिक को आपने तैयार कर रखा है अपने माइंड में, तो आप एकदम से एज ले जाएंगे। और हिंदी टू इंग्लिश और इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं कहूँगा आप अगर अपनी तैयारी कर रहे हैं तो रोज़ का एक घंटा, ज़्यादा नहीं, पौन एक घंटा आप इसमें दीजिए। I am definitely you will hit it. इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही स्कोरिंग है, जिसको आम तौर पे हम लोग मिस कर जाते हैं। ये हमसे गलती हो जाती है, हम लोग लॉ पे ध्यान लगा रहे जाते हैं और लैंग्वेज छूट जाती है, और लैंग्वेज जहाँ छूटी वहीं आपकी मेरिट बिल्कुल डाउन हो जाएगी। तीसरा पेपर है फ्रेंड्स लॉ सब्सटेंटिव पार्ट वन, इसमें भी एक की बात है कि आप देखेंगे जो टोटल पेपर है वो 200 नंबर का है, लेकिन अकेला कॉन्स्टिट्यूशन 50 नंबर का है। तो कॉन्स्ट कहाँ एक तरफ 50 नंबर का पूरा कॉन्स्टिट्यूशन और कहाँ पूरा पेपर 150 नंबर का रह गया। तो अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत अच्छे हैं और जो संविधान जो इस देश की बुनियाद है, अगर उसमें अगर आप बहुत अच्छे हैं और उसमें आपके कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हैं, तो आप इस 50 में बड़ा अच्छा स्कोर कर सकते हैं और इससे आपकी ओवरऑल मेरिट में कहीं ना कहीं फ़र्क पड़ेगा। तो इसके लिए आप कॉन्स्टिट्यूशन पे स्पेशल ध्यान रखें। इसके साथ साथ कई इसमें सब्जेक्ट्स आते हैं, जैसे कि ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट है, ईजमेंट एक्ट है। ये छोटे छोटे एक्ट्स कभी इग्नोर मत करिए। डॉक्ट्रिन्स ऑफ इक्विटी हैं जिन्हें हम इग्नोर कर देते हैं इस पेपर के लिए कि चलो ये तो हम निकाल लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। आप इनको भी आप पूरा प्रिपेयर रहिए, आपसे पूछा कुछ भी जा सकता है। आप ये मत सोचिए कि भाई मैं अगर ये छोड़ दूंगा तो शायद मैं और दूसरा अच्छा कर लेता हूँ, इसे छोड़ देता हूँ। ऐसा ना करिए, क्योंकि आप पता नहीं आप जिस वक्त मेंस लिख रहे होंगे आपके सामने क्या पेपर आएगा, आप ये तो प्रेडिक्ट कभी कर नहीं सकते। तो हो सकता है आपने बड़ा जो पेपर अच्छा प्रिपेयर किया हो लेकिन उसमें से आपका नहीं आ पाया। तो आपके पास हमेशा एक बैकअप रेडी होना चाहिए एट द मेंस टाइम कि अगर मेरे से इस सवाल में ये पॉइंट मुझे याद नहीं आ रहा तो मैं दूसरे का अटैम्प्ट कर देता हूँ, दूसरा ऑप्शनल सवाल अटैम्प्ट कर देता हूँ। तो आपकी जो है जो आपकी जो तैयारी चल रही थी या जो आपकी strategy थी उसमें असर नहीं पड़ेगा, आप इसे बड़े अच्छे से एक्सेल कर पाएंगे पेपर को। अब आता है फ्रेंड्स चौथा paper, again very important paper. इसमें आपकी नॉलेज टेस्ट है लॉ की, आप कितना अच्छा लीगल हैं, आपका जो लीगल एक्यूमेन है वो क्या है। इसमें भी फ्रेंड्स आप देखेंगे तो बड़ा केयरफुली डिज़ाइन किया गया है पेपर, जिसमें आपको पहले पार्ट में या तो एक प्लेंट लिखनी होगी और उसका रिटन स्टेटमेंट, या एक जजमेंट लिखना होगा, फैक्ट्स दिए होंगे जजमेंट लिखना होगा। तो यहाँ तो वो आपका एक इनोवेटिव माइंड चेक कर रहे हैं और साथ साथ उसके अलावा प्रोसीजर प्रोसीजरल लॉ जो बिल्कुल बुनियाद है लॉ की, जिसके बिना लॉ काम नहीं कर पाएगा, उसकी नॉलेज चेक कर रहे हैं। और evidence law, of course evidence तो एक तरह से जान है लॉ की। एविडेंस इतना स्कोरिंग है, एविडेंस इतना अच्छा है, अगर आप उसे उसे कमांड और और बहुत अच्छी बात है एविडेंस को लेके ये है कि आप उसे बहुत कम समय में कमांड कर सकते हैं और बड़े अच्छे से कमांड कर सकते हैं, जिससे आपका कॉन्फिडेंस भी बूस्ट होगा और आपको अच्छा भी लगेगा लॉ में। तो यहाँ भी मैंने जजमेंट राइटिंग अटैम्प्ट किया था, जिसमें और जजमेंट राइटिंग ही मैं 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 ये सलाह दूंगा कि जजमेंट राइटिंग ही अटैम्प्ट करें, क्योंकि उसमें आपका आप अलग तरह से इनोवेटिव माइंड आपका क्या है वो आप उसमें लिख सकते हैं कि आपको कितना आप लीगल एक्यूमन आपके अंदर है। अभी से आप जज नहीं है नो डाउट, लेकिन आप कैसे एक जज के रूप में सोच रहे हैं कि मैं अगर इसमें अगर वास्तविकता में अगर मैं इसमें जज होता तो मैं ये क्या जजमेंट लिखता। तो वो एग्जामिनर वही लाइन पढ़ना चाह रहा है कि आपकी जो इनोवेटिव माइंड है वो कैसा है, और बहुत हाई मार्क्स का होता है, मेरे चाहे से 50 या 60 नंबर का, मेरे को एग्जैक्ट नंबर याद नहीं है, लेकिन वो एक अकेला क्वेश्चन होता है। तो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, उसको आप मिस मत करिए इस पेपर के लिए भी बहुत काम आएगा। और ये आपको जजमेंट राइटिंग जैसे आपको अन्य सर, judicial services के लिए भी यूज़ आएगा, जैसे MP judicial service. MP judicial service में एक पेपर ही इसी बात का होता है कि जजमेंट राइटिंग की स्किल्स कैसी हैं, सिविल और क्रिमिनल। और इवन छत्तीसगढ़ में तो जो मेंस होता है वो सिर्फ जजमेंट राइटिंग पेपर का ही होता है। तो आप इसको कभी ना मिस करें और बहुत इसको प्लेंट के उसमें ना रहें कि मैं प्लेंट लिख लूँगा थोड़ा आसान होता है, लेकिन आप जजमेंट पे थोड़ा कोशिश करें। प्लेंट लिखेंगे तब भी स्कोर करेंगे नो डाउट, लेकिन जजमेंट लिखेंगे तो शायद थोड़ा ज़्यादा स्कोर कर जाएं, और वही तो आपको चाहिए अगर आपको थोड़ा सा भी एज लेना है दूसरे से, तो आपको वो ज़रूरी है। पांचवा और बहुत ही इम्पोर्टेंट पेपर जो आखिरी पेपर है वो इसमें है लोकल लॉज का और पीनल लॉज का। इस पेपर के लिए आपको थोड़ा ये ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि आप जब पांचवा पेपर लिखने जा रहे होंगे तो आपकी बैटरी बहुत हद तक ड्रेन हो चुकी होगी, क्योंकि आप ऑलरेडी दो दिन से पेपर दे रहे हैं और लगातार उस प्रेशर में पेपर दे रहे हैं। पहला दिन आपने दिया, ठीक है, वो थोड़ा अच्छा निकल गया। दूसरे दिन आपने दो पेपर लगातार लिखे, तीसरे दिन आप पहला पेपर लिख चुके हैं, ये लास्ट पेपर है। आपको यहाँ पे अपना स्ट्रेंथ रीगैदर करनी है कि नहीं ये पांचवा पेपर है, इसमें आप बिल्कुल भी कैजुअल नहीं हो सकते। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें लोकल लॉज का जो सेक्शन है वो एक ह्यूज सेक्शन है, वो 150 नंबर्स का लोकल लॉ है और जिसमें 50 नंबर्स का तो लोकल लॉ कंपलसरी है कि जिसमें आपको चॉइस भी नहीं मिलेगी कि आपको इसमें अटेम्प्ट क्या करना है। आप पे चॉइस नहीं है कि मैं ये सवाल कर लूँ या ये सवाल कर लूँ, रादर आपको जो सवाल उन्होंने लिख दिए हैं वही अटेम्प्ट करने हैं। तो आप देखिए कितनी बड़ी चुनौती बढ़ जाती है कि इसके लिए आपको एंटायर यूपी का लोकल लॉ जो सिलेबस में है, जो कि करीब पाँच से छः एक्ट हैं, जिसमें कि यूपी ZALR मेन है, यूपी रेंट कंट्रोल है, यूपी ज़मींदार वो यूपी कंसोलिडेशन एक्ट है, यूपी पंचायत राज एक्ट है, तो इन चारों पांचों की आपको थॉरो स्टडी करनी पड़ेगी। और लेकिन इसमें आप एक थोड़ा सा एक काम ये कर सकते हैं, क्योंकि एक्ट बहुत बड़े-बड़े हैं कि भाई जैसे ZALR है अपने आप में बहुत बड़ा एक्ट है, या पंचायती राज है तो बहुत बड़ा एक्ट है, म्यूनसिपैलिटी है, म्यूनसिपैलिटी अपने आप में एक 300 सेक्शन का एक्ट है। लेकिन आपको इसमें यहाँ थोड़ा अपना इनोवेटिव माइंड अप्लाई करना है कि क्या एग्जामिनर इसमें क्या पूछ सकता है। ज़रूरी नहीं है कि म्यूनसिपैलिटी में सारे प्रोविजंस आपको पढ़ जाने हैं, आपको यहाँ पे आपका थोड़ा सा लीगल दिमाग या आपका जो एक ट्रिकी माइंड है कि मैं क्या पढ़ूँ कि जिससे मेरा टाइम भी सेव हो और जो जिसकी आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा हो।
आप सारा सारा म्यूनसिपैलिटी आपको कवर करने में या सारे लोकल लॉज कवर करने में थोड़ी परेशानी हो सकती है। जैसे नहीं, कुछ तो आपको करने पड़ेंगे, जैसे जेड एल आर है, अर्बन कंट्रोल है, रेंट कंट्रोल है, ये आपको करने पड़ेंगे पूरे। लेकिन कुछ जैसे ये म्यूनसिपैलिटी है या इसमें आपको थोड़ा अपना माइंड अप्लाई करना है। तो यहाँ आपकी पर्स अगेन आपके पर्सनल माइंड पे बात आ जाती है कि मैं इसे कैसे करूँ। तो इसके लिए आप बेयर एक्ट्स पढ़ें यूपी लोकल लॉज के लिए, और जो है संग में एक मेरे ही एएमयू के सीनियर श्री तौसीफ़ रजा द्वारा किताब आती है यूपी लैंड लॉ की, यूपी के जो सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं वो भी आप इसमें रेफ़र कर सकते हैं, बहुत अच्छी है। वो भी एएमयू के हमारे सीनियर थे जो ऑलरेडी जज बन चुके हैं यूपी में। और इसमें एक पचास नंबर का सेक्शन आपको पीनल लॉज का मिलेगा जिसमें आईपीसी आएगी। तो ऑफकोर्स पीनल लॉज के बिना तो कैसी लॉ, तो आपको उसमें आपको ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन आपको ध्यान रखना है आईपीसी में से कि क्या वो सेक्शंस हैं या क्या वो लॉ है, जैसे किडनैपिंग है, मर्डर है, ये बड़े इंपॉर्टेंट एरियाज़ हैं, या क्रिमिनल अटेम्प्ट है कि कैसे मैं उसको, और इसमें फिर वही बात आ जाती है कि आप कैसे अपने आंसर को मोर इनोवेटिव रखेंगे। मेंस के मैंने आपको पांचों क्वेश्चन पेपर्स बता दिए हैं कैसे होते हैं। इसको पढ़ने के लिए आपको, मैंने तो राहुल साइयद से कोचिंग की थी जिसमें मेरे बहुत ही अच्छे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हुए थे पांचों सब्जेक्ट्स, पांचों पेपर्स के लिए, और मैं उसमें बड़ा अपने आप को अच्छा फील करता हूँ कि मैंने वहाँ पढ़ाई की। और इसके लिए आपको, अगर आप कोचिंग ले रहे हैं किसी राहुल साइयस में या किसी और अन्य कोचिंग में कोचिंग ले रहे हैं, तो आपको वहाँ के नोट्स जो आपने बनाए थे उन्हें आपको थॉरो स्टडी करना है कि आपने बनाए, उसके आपको री शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। दूसरा, आपको अगर आपने किसी कोचिंग में नहीं है तो उसकी भी कोई ऐसी बात नहीं है, आपको फिर अपने आप को मटेरियल लेना है। तो अगर आप मेरे चार से देखेंगे तो अगर मैं सच भाषा में कहूँ तो आप ए के जैन की जो किताब आती हैं वो आप ज़रूर पढ़ लें, मेरे चार से वो बहुत सफिशिएंट होती हैं जुडिशरी के लिए। आप कहीं इधर उधर ना जाइए, क्योंकि देखिए इसका टेस्ट नहीं है कि आप कितनी चीज़ें पढ़ रहे हैं या आप एम पी जैन में या जो एच एम सीरवाई में लिखा है वो आप लिख रहे हैं। आप इसका टेस्ट ये है कि आप कैसे कम टाइम में और उस क्वेश्चन का सही आंसर दे पा रहे हैं, ये देखा जा रहा है। प्रेसिजन टाइम का भी टेस्ट है, ऐसा नहीं कि आप अगर आपने कोई टॉपिक तैयार कर लिया तो आप बहुत बिल्कुल एच एम सीरवाई जब तक उसमें कोट ना करें तो इन तब तक नहीं होगा। वो भी आपको ध्यान रखना है कि कहाँ मैं एक अच्छे ऑथर को या अच्छे लीगल ज्यूरिस्ट को कोट करूँ, लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है कि मैं अपने उस कम टाइम में उस आंसर को कैसे इनोवेटिव बनाऊंगा। इसके लिए अगर आपने कोचिंग नहीं की है तो ए के जैन द्वारा लिखी गई किताबें बड़ी अच्छी हैं, वो कंपाइल्ड हैं, शॉर्ट कंपाइल्ड हैं और बड़े प्रिसीजन से द्वारा कंपाइल की गई हैं, काफ़ी मेरे के लिए काफ़ी मददगार थी।
और दूसरा, आपको <clears throat> अपना पास्ट ईयर के पेपर्स, अगेन मेंस में भी पिछले पाँच से दस साल के क्वेश्चन पेपर्स आपको सॉल्व करने हैं, अपना खुद देखना है आंसर लिख के कि ये आंसर क्या, ये आंसर है जिसमें मुझे एग्जामिनर दस में से आठ दे देगा, और अगर नहीं देगा तो आप समझिए वो आंसर गलत है। क्या आपको खुद ही अच्छा लग रहा है वो आंसर या नहीं लग रहा है, ये तो आप खुद ही महसूस कर पाएंगे खुद लिखने के बाद कि यार ये मेरा जो आंसर है ठीक है या नहीं है। या आप किसी किसी अपने मेंटर से चेक करा लें उस आंसर को, या आप देख लें कि मैं ये बॉडी में क्या कमी रह गई, या मैं इसका इंट्रोडक्शन ठीक नहीं था, या इसका कंक्लूजन ठीक नहीं था। ये काम आप बहुत पहले कर लें, क्योंकि मेंस जो लिखते वक्त आप पे इतना बिल्कुल समय नहीं होगा। वहाँ तो एक एक पाँच पाँच सेकंड के लिए आपको, अगर आपने दस सेकंड भी वेस्ट कर दिए तो आप पीछे हो गए दस सेकंड ही सबसे रेस में। तो ये आपको ध्यान रखना है कि मुझे वहाँ पे बिल्कुल भी मेरा माइंड ऐसा एकदम शार्प काम करे कि अगर ये क्वेश्चन है मुझे पता है आंसर, और बस आपने लिख दिया, बिल्कुल उसी फॉर्मेट में लिख दिया जो आपने प्री डिटरमिन किया था बहुत तैयारी करते वक्त कि मैं ये इसमें मेरा फॉर्मेट रहेगा। तो आपके शॉर्ट नोट्स, आपके पास्ट ईयर के पेपर्स और लैंडमार्क केस लॉस, ये आपको एक एज देंगे। जो सुप्रीम कोर्ट कह रही हैं या जो हाई कोर्ट्स के लैंडमार्क, जैसे Uttar Pradesh honourable Allahabad high court के जो जजमेंट्स हैं या ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जो लैंडमार्क जजमेंट्स हैं जो नए नए आ रहे हैं, जिसके लिए आप लाइव लॉ पे रेफर कर सकते हैं, बार एंड बेंच को रेफर कर सकते हैं, या आप खुद भी देख सकते हैं वेबसाइट्स पे। जैसे सेक्शन तीन सौ उन्नीस है सी आर पी सी, तो उसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या लैंडमार्क रूलिंग नहीं दी वो आप जरूर कोट करें। या जैसे एडल्ट्री लॉ है तो उस पर सुप्रीम कोर्ट क्या कह रही है, सबरीमाला इशू है क्या कह रही है, इसे मैं कहाँ यूज़ करूँगा इस जजमेंट को, क्योंकि अगर आप लेटेस्ट केस लॉ लिखेंगे 2018 का, 17 का, 19 का इनफैक्ट, तो एक ये ऑब्वियसली एज दे देगा आपको पेपर में कि भाई examiner will have a confidence that student know कि what he is writing in the paper और उसको वो कैसे इनोवेटिव बना रहा है। यही मेरे चाह से मेंस को क्रैक करने के लिए मेरी strategy थी और मेरे चाह से अगर आप लोग भी इसे फॉलो करेंगे तो काफ़ी हद तक मैं सफल होने के उम्मीद होगी। ये तो थी प्रीलिम्स और मेंस की strategy. अब तीसरा है आपका इंटरव्यू, पर्सनैलिटी। इसके लिए तो आप खुद भी समझ सकते हैं कि knowledge is not a factor. Knowledge है वो तो वो भी जान रहे हैं, ऑनरेबल जजेस जो इंटरव्यू ले रहे हैं, ऑनरेबल चेयरमैन या मेंबर जो इंटरव्यू ले रहे हैं, जो लॉ एक्सपर्ट इंटरव्यू ले रहे हैं, कि वो जानते हैं कि आपने लॉ तो पढ़ा है, अदरवाइज आप मेंस क्वालिफाई ना करते। लेकिन वो थोड़ा ये देखना चाह रहे हैं कि क्या ये जो बच्चा है या जो लड़की है या जो भी कैंडिडेट है, या ये जुडिशरी के हिसाब से फिट है या नहीं।
उसका जो एक जुडिशियल माइंड है या उसका जो पर्सनैलिटी है वो जुडी एज अ जज सूट करेगी या नहीं करेगी, उसके नंबर हैं। और नॉलेज के तो ऑब्वियसली हैं ही हैं, वो ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल पढ़ के नहीं जाएं इंटरव्यू में और भले ही कितनी अच्छी पर्सनैलिटी हो, ऐसा नहीं है। पर्सनैलिटी आपको अपने, ये तो आपकी एक इनहेरेंट होनी चाहिए, जैसे कि एक कंपैशन होना चाहिए जज में, वो कंपैशनेट फीलिंग आपकी उनको दिखनी चाहिए कि भाई मैं कैसे, मैं, मैं क्या, उनको आपको प्रूव करना है कि सर मैं I am the perfect one for becoming a जज, मुझे लीजिए प्लीज़, मैं ही हूँ जो बिल्कुल सही हूँ और मैं इस पोस्ट के लिए, इसके लिए मेरी जो, मेरी जो क्वालिफिकेशंस हैं, मेरी जो पर्सनैलिटी है वो सूट करती हैं, मैं जज के रूप में एक बेहतर काम कर पाऊँगा और समाज में, समाज के लिए प्रति काम कर पाऊँगा और समाज को जो भी जितने भी न्यायोचित बातें हैं वो कर पाऊँगा समाज में। और साथ साथ ऑब्वियसली आपको जो है अपना लॉ तो कमांड ऑफ कोर्स करके ही जाना है, क्योंकि they can ask anything from anywhere. और दूसरी बात, आपको प्रैक्टिकल सवालों का ध्यान रखना है कि कोई सिचुएशन दे देंगे तो उसमें वो आपको ये चेक कर रहे हैं कि ये सिचुएशन में जो है ये जो कैंडिडेट है ये विचलित तो नहीं हुआ, क्या ये इसका भले ही गलत है जवाब, गलत हो सकता है जवाब, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, आपका जवाब गलत हो सकता है जो प्रैक्टिकल सवाल है, लेकिन आपने कितनी सहजता से उसका जवाब दिया, या आपने अगर कोई जवाब आपको नहीं आ रहा था तो आपने मिसगाइड नहीं करने की कोशिश की बिल्कुल भी, और आपने तुरंत माफ़ी मांग ली इंटरव्यू बोर्ड से, या सर मेरे को ये नहीं मालूम है, तो इसका आपका बहुत वो इम्पैक्ट पड़ेगा और वो बेटर नंबर आपको अवार्ड करेंगे, जैसा मैं समझ पाया इसको लेके। यही मेरी इंटर प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए और इंटरव्यू के लिए strategy थी। तो ये थी फ्रेंड्स मेरे प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू की strategy. मैं आशा करूँगा कि आप लोग इससे थोड़ा बहुत देखेंगे, या मैं ये बेटे मेरा बिल्कुल ऑनेस्ट strategy थी, इसमें किसी भी तरह का कुछ मैंने अलग करके नहीं बताया है। वैसे मैं I am no one to guide आप लोगों को, आप लोग बहुत अच्छे हैं और बहुत होनहार होते हैं जितने भी मेहनत कर रहे हैं और ख़ुद काफ़ी अच्छा समझते हैं। बस अगर आप इससे कुछ भी फ़ायदा ले पाएँ तो बहुत मेरे लिए बड़ा अच्छा फील करूँगा मैं। ये मेरी बिल्कुल strategy थी, बिल्कुल ऑनेस्ट strategy थी मेरी। और लास्ट में बस मैं सब लोगों को एक ही बात कहना चाहूँगा कि निराश मत होइएगा, होप मत छोड़िए, कंसिस्टेंसी रखिए, ज़रूर रखिए। मतलब मेरे दो इंटरव्यू मैंने क्लियर नहीं कर पाया था, बहुत कम मार्जिन से फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाया था मेरा। तो मुझे भी लगा था कि सब कुछ ख़त्म हो गया और मैं इतने साल से तैयारी कर रहा हूँ, दो तीन साल से लगातार, तो मैं शायद मैं गलती तो नहीं कर रहा हूँ कि मैं इस मैं और आगे बढ़ता जा रहा हूँ। लेकिन फिर मुझे बस वही हमेशा याद आती थी वो कविता की, असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो और क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो।
क्योंकि इसको हमें मानना चाहिए, अपनी बात को, अपनी गलती को समझना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए और उसमें कंसिस्टेंसी बनाए रखें। I am sure आप लोग सभी इस इंटरव्यू से थोड़ा कुछ गैदर कर पाएंगे। जो इतना भी मेरे लायक था, मैंने जितना मेरे में समझ थी मैंने आपको बताया है। प्लीज़ इसको समझें। Thank you so much for your.